नमस्कार दोस्तों, आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। यूपी की योगी सरकार उत्तर प्रदेश अंतर्राज्यीय अंतर्धार्मिक विवाह प्रोत्साहन 1976 को खत्म करने जा रही है। इस स्कीम के तहत अंतरजातीय और अंतरधार्मिक विवाह करने वाले जोड़ों को सरकार की ओर से पचास हजार रुपये नकद दिए जाते थे। अब यूपी सरकार इस स्कीम को बंद करने पर विचार कर रही है। यूपी सरकार का ये फैसला तब सामने आया है जब हाल ही में राज्य सरकार ने जबरन धर्म परिवर्तन को प्रतिबंधित किया है, love jihad के खिलाफ अध्यादेश लेकर आई है। टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक राज्य सरकार 44 साल पुरानी इस स्कीम को खत्म करने जा रही है। इस स्कीम को राष्ट्रीय एकता विभाग ने चालू किया था। एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि पिछले साल अंतरधार्मिक विवाह करने वाले 11 जोड़ों ने इस स्कीम का लाभ उठाया था और उन्हें पचास-पचास हजार रुपए मिले थे, लेकिन इस साल इस स्कीम के तहत कोई रकम जारी नहीं की गई है। हालांकि प्रशासन के पास 4 आवेदन भी आए हैं, लेकिन ये आवेदन पेंडिंग पड़े हैं। यूपी सरकार के मुताबिक चूंकि अब राज्य सरकार ने अवैध धर्मांतरण के खिलाफ अध्यादेश पारित किया है, इसलिए इस स्कीम पर पुनर्विचार किया जाएगा। बता दें कि यूपी सरकार ने जबरन धर्म परिवर्तन और love jihad के आरोपों के खिलाफ अध्यादेश पारित किया है। ये कानून उत्तर प्रदेश में लागू हो गया है। जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना का लाभ उठाने के लिए अंतरधार्मिक विवाह करने वाले जोड़े को जिलाधीश के पास शादी के 2 साल के अंदर आवेदन देना पड़ता था। इस आवेदन की जांच करने के बाद जिला प्रशासन इसे यूपी नेशनल इंटीग्रेशन डिपार्टमेंट के पास भेज देता था। यूपी सरकार के प्रवक्ता श्रीकांत शर्मा ने कहा है कि ये स्कीम अभी तक है, लेकिन वे इसके जारी रहने के बारे में कुछ नहीं कह सकते। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार ने जबरन धर्मांतरण को रोकने के लिए और अपनी पहचान छिपाकर अपने साथी को धोखा देने वालों को दंडित करने के लिए यह अध्यादेश लाया है। तो दोस्तों, ऐसी खबरों को जानने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि अगली खबर की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फोन पर आ जाए।